Hey guys welcome back. तो आज मैं आपके साथ में शेयर करूंगी कि आप अपने फेस के Facial hair को किस तरीके से इंस्टेंटली बिना पेन के रिमूव कर सकते हैं। तो गाइस देखिए, आज मेरे पास यहाँ पर है ये सेनफी का eyebrow touch up face razor. इसको मैंने परचेज़ किया था पर्पल से और ये जो है रेज़र कुछ इस तरीके से आपको मिलते हैं। यहाँ पे एक कैप भी है और इधर की तरफ जो है एक स्मूथ सा ब्लेड होता है जिससे आप अपने Facial hair को ईजीली रिमूव कर सकते हैं।
तो गाइज़ मैंने यहाँ पे रेज़र की कैप को निकाल दिया है। हम सबसे पहले साइड लॉक्स को निकालेंगे। तो आ, हल्के हाथों से आपको स्ट्रेच करना है इस तरीके से और 45 डिग्री के एंगल पे रेज़र को रखते हुए आपको नीचे की डायरेक्शन में रेज़र को यूज़ करना है। तो जितने भी जो आपके बेबी Facial hairs हैं वो उससे निकलना शुरू हो जाएंगे। सेनफी का रेज़र मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया क्योंकि इसका ब्लेड शार्प है और थोड़ा सा थिक है, तो ये आपकी स्किन के ऊपर ना जल्दी से कट नहीं लगाएगा। तो जिनके ब्लेड बहुत ज़्यादा शार्प होते हैं उनसे कट जल्दी लग जाता है और पता भी नहीं चलता है। लेकिन ये वाला रेज़र जो है मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया सेनफी का। क्यों? क्योंकि इसके थ्रू जो है जब आप यूज़ करोगे तो कोई कट लगने के चांसेस बिल्कुल भी आपको फील नहीं होंगे। इसके अलावा जब आप facial razor यूज़ करते हैं ना तो वो क्या करता है, डेड स्किन भी निकाल देता है आपकी स्किन के ऊपर से। तो जो परत, जो लेयर, जो डेड स्किन बनी होती है, अगर वाइट हेड ब्लैक हेड भी होता है तो वो भी इसको यूज़ करने से निकल जाता है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने अभी अपने फोरहेड को अच्छे से जो है ऐसे क्लीन कर लिया। अब अगेन जो है मैं दूसरी साइड के साइड लॉक्स निकालूंगी। तो ये देखिए आपको क्या करना है, हल्के हाथों से अपने गालों को इस तरीके से हल्का सा स्ट्रेच करना है, नीचे की तरफ 45 डिग्री के एंगल पे रखते हुए रेज़र को नीचे की डायरेक्शन में जो है यूज़ करना है। तो जो हेयर्स हैं ना ये ऊपर से ही कट हो रहे हैं, इनकी जो रूट्स हैं वो बिल्कुल एज it is हैं, तो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो अगर आपकी चीक्स के ऊपर भी ग्रोथ है या बहुत हैवी ग्रोथ है तो आप इस तरीके से रेज़र को यूज़ कर सकते हैं। बस इसको क्लीन करते जाइए और इस तरीके से हल्का सा स्ट्रेच कीजिए फेस के ऊपर। जब आप नीचे की डायरेक्शन में इसको यूज़ करेंगे तो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा। रेज़र से कट एक गलती की वजह से लगता है जब आप उसे गलत डायरेक्शन में यूज़ करते हैं। तो देखिए अभी मैं आईब्रोज़ को करके दिखा रही हूँ आपको। तो इसमें मैं बिल्कुल पास में यूज़ कर रही हूँ ना, तो मैं बहुत धीरे धीरे इसको कर रही हूँ यहाँ पे यूज़, क्योंकि रेज़र शार्प होता है, बहुत जल्दी ग्रोथ को कट कर देता है। जब आप नीचे की तरफ करेंगे तो रेज़र को उल्टा कर लीजिए, यानी ब्लेड को ऊपर की साइड कर लीजिए एंड हल्के हाथों से इस तरीके से जो आपको यूज़ करना है। मेरी आईब्रोज़ में बस हल्की हल्की सी ग्रोथ आई थी अभी नीचे की तरफ, जो एक्स्ट्रा थे वो इससे रेज़र से जो है वो बिल्कुल ग्रोथ अच्छे से निकल गई, यानी ऊपर से जो है ग्रोथ आई हेयर की वो कट हो गई। सेम मैं अपने आईब्रोज़ के बीच में भी इसको यूज़ कर रही हूँ, ये देखिए। तो इस तरीके से आप निकाल सकते हैं इसको। अब इसके बाद हम अपर लिप्स करेंगे। तो अपनी टंग को इस तरीके से आपको रखना है, हल्का सा स्ट्रेच करना है और नीचे की डायरेक्शन में जो है रेज़र को यूज़ करना है।
इसी तरीके से आप अपनी अपर लिप्स को भी कर सकते हैं। आपके फेस के ऊपर अगर facial hair की ग्रोथ ज़्यादा है तो भी आप रेज़र यूज़ कर सकते हैं। रेज़र के कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और जब आप ये सब पूरा प्रोसेस जब आप कर लेंगे ना, आपको अपनी स्किन बहुत ज़्यादा बेबी सॉफ्ट फील होगी। तो मैंने इसी तरीके से अपने चिन के ऊपर भी रेज़र को यूज़ किया है। तो इससे जितने भी जो देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ, जो ग्रोथ आती है ना फेस की, अच्छे से मैंने जब उसको क्लीन किया तो उसके ऊपर आ गया था। यहाँ पे मैं वेट वाइप्स का यूज़ कर रही हूँ फेस को क्लीन करने के लिए। और इसके बाद जो है आप चाहें तो अपने फेस को वॉश भी कर सकते हैं। स्किन थोड़ी सी ड्राई आपको फील होगी जब आप रेज़र का यूज़ करोगे। अच्छा, रेज़र को क्लीन करना बहुत ही ज़्यादा आसान है। किसी भी सिंपल वाटर के साथ में जो है आप रेज़र को अच्छे से क्लीन कर सकते हैं और इसकी, इसके साथ में जो कैप आई थी उसको लगा के इसे रख सकते हैं। तो अभी मैंने जो है फेस को वॉश कर लिया है सिंपल पानी के साथ में और टिश्यू पेपर से मैं हल्का हल्का प्रेस करते हुए जो है फेस को अच्छे से क्लीन कर लेंगे। तो इससे क्या होगा, कुछ अगर थोड़ा बहुत कहीं ग्रोथ रह गई होगी तो या बाल फेस के ऊपर रह गया होगा तो वो निकल जाएगा। इसके बाद मैं लैक्मे का पीच मिल्क मॉइस्चराइज़र ले रही हूँ। अपनी स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज़ ज़रूर कीजिएगा, चाहे आपकी ऑयली स्किन है चाहे आपकी ड्राई स्किन है। अगर facial razor यूज़ किया है तो उसके बाद स्किन को मॉइस्चराइज़ ज़रूर करें। तो गाइज़ ये थे मेरा आज का कंप्लीट वीडियो और ये देखिए फेस के ऊपर कितनी शाइन आ गई है। तो facial razor को यूज़ करना बहुत ही ज़्यादा आसान है, अगर आप चाहें तो आप भी यूज़ कर सकते हैं।